कि तेरी इतनी हिम्मत कि तुने काशी भाई को मार डाला नीचे उतारो इसे हाई खुलकरनी मिल गया है यह देखिये कोने भे तू और तुने मुझसे क्यों पंगा लिया है मेरा आप सीधा साथ रीडियो जोकी हूँ आपसे पंगा लेने की मेरी कोई आउका नहीं है वह तो मुझसे सबात्मा करवा रही है हिर बहुत देर से ऐसी ही बखवास कर रहा है यह जय आसाने शह नहीं बताएगा मारो जो से सर शुच नहीं बता है जब दो से शुच नहीं से शुच डीजी इस प्लिज जोड़ें शुच नहीं जाता है डिड़ अब तुर पर को में तुर सेन एंघ यह krij्ग औरी खें गभना करitaire यथ यह थी तूरे आयपके है हो अगना करे थेंट duż अ कि अ आपक है व्हार प्वार। वह वह लग्षाद हुष वह उच्छो लग्षाद लग्षाद अपया हाँ लग्षाद सुख, लिस, टेज, वेग, सॉख, थेग, सॉख, बीस, जेग, सॉख, नचिस, जेग, सॉख! साव कि अड़े लुक्चा चौरते उसको अजुक कि अखिर कौन है तू पोलिस वाला है गुंडा है दुश्मन दुश्मन हो मैं तेरा दुश्मन हो तुसकाशी को मैं नहीं मारा है तुछे नहीं छोड़ूंगा कोई आत्मा बात्मा नहीं मैं तुछे ही मारने आया हूँ तुछे जेल से बाहर मैं ही निकालूंगा तेरी फाइल मैंने ही जलाई है तेरी जान भी मैं ही लूँगा यह सब मेरा प्लैन है लेकिन तू यह सब क्यों कर रहा है जान जाएगा मरने से पहले सब को जान जाएगा तेरी आखों में कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर कंसल्ट क्यों किया मेरी आखे ही मेरी प्रॉब्लम में डॉक्टर निकाल दीजिए वाट आपने जो सुना सही सुना मैं अपनी आखे निकालने के लिए ही आया हूँ मैं हाज जोड़ता दॉक्टर निकाल दीजिए उससे क्या सड़ा हुआ दात समझ रखा है या फिर किट्नी का कोई स्टोन क्या ऐसी ऑप्रेशन करके निकाल दूँ आखे हैं आखे हैं भग मुझा पागल समझेंगे मैं तुम्हे अभी भी वही समझ रहा हूँ तुम मुझे अपना प्रॉब्लम बताओ अरे मैं डॉक्टर हूँ ऐसे सॉल्व कर दूँगा बोलो टू यर्स बैक मैं अंधा था डॉक्टर लेकिन फिर भी राजा की तरह चीता था जुआ प्लिश सब्सक्राइब कर दो दॉप करते हुए फोटों लेकर फेसबूपर डालूंगा तो लाइक ही लाइक मिलेंगे चलो भाई मैं रोड पार करवादू मैंने पुछा क्या मैंने पुछा क्या मेरे साथ फोटों घीच कर फेशब्ट में डालना चाहते हो यह पॉपलिसिटी का शौक मेरे सामने मत दिखाना मैं क्या तुमसे रोड पार करवाने के लिए यहां खड़ा हूँ डिजाइन, वो आ गई है, अरे वाह, क्या दिख रही है, वो मेरी है, सुप्रिया जी, सुप्रिया जी, आप मुझे रोड क्रॉस करवा देंगी, रोज यही करती रहूं क्या, यहां पर किसी को भी यूमैनिटी नहीं है, अरे आदे घंटे से मैं आखड़ा हूं, कोई भी रो अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो मैं आपका साइज भी बता दूंगा, सुप्रिया जी, हम दोनों कदम से कदम मिला कर चल रहे हैं, तो आपको क्या लग रहा है, वाट? अंधे आदमी को रोड पार करवा रहे हो, क्या? अपे साले तु गया नहीं, अब तक अगर कोई देने वाला होगा, मुझे फोन आजाएगा और मुझे आखे भी मिल जाएंगी, और अभी तो मैं चिट्फंड में भी पैसे भर रहा हूं, एक पच्छा सहर की अपडी है, और एक बीस सहर की, अगर आप हाँ बोलेंगी, तो पहली अपडी शादी के लिए और द मैंने रिजक्ट किया, चला बहुत बोल रहा है, शो का टाइम हो रहा है, चल चल निखल, अब सुन रहा है, आप सुन रहा है, रेडियो 92.7 Big FM, सुनो, सुनाओ, लाइफ बनाओ, मैं हूँ तुम्हारा लव डॉक्टर, किसी के लव में प्रॉब्लम हो रही है, किसी को आपने बात करके बहुत खुशी हो रही है, गौतम, मैं तो डबल खुश हूँ, गौतम, मुझे एक चोड़ी सी प्रॉब्लम है, डॉन्ट वरी, सॉल्यूशन मेरे पॉकिट में है, पॉकिट में, अच्छा एक बात बताओ, कभी आपने ताज महल देखा है, वहरे तू तो तो हिमत आएगी, हिमत आएगी, तो ताकत आएगी, और आज सब नहीं बता दोगे, बगवा सही है, यह इसका experience है, कितने confidence के साथ फेकर आए, देखा तुमने, ओके सपना, all the best, अभी तुम सबके लिए लवली सॉंग प्ले करना हूँ, एंजॉइ, अब देखो क्या करता तब देखेगा नुगो, कैसे जान लिया कि उसने पैर बीच में रखा है, उसने पैर बीच में रखना पता है, लेकिन सॉक्स दोना पता नहीं है, हैलो, हैंक्यू सर, अभी आ जाओगा, हॉस्पिटल में कोई हार्ट अटेक का केसा है, मुझे आखे मिलने की चांसे साथ, आओ, इधर से, इतना बड़ा हार, तो जाधा नहीं हो गया, जाते जाते बेचार अपनी आखे दे रहा है, तो उनके लिए हार किया, फूलों की पुरी दुकान भी कम पड़ेगी, पर बो मरे तो, ओ जीजिस, अपने उसके बिना क्या से जीप आऊंगी, लगता है मर गया, चलो, चलो कर सहारा देते हैं, अव किन आ लिफ, आँटी, पास्ट इस पास्ट, जो हुआ सो हो गया, आगे क्या करना है, सोचो, अगर कॉफिन मंगवाते हैं, तो उनके आंखे निकालने के बाद उनको उसमें पैकरेंगे, अब तक अब तक आँए निकालने के बाद उनको अब शादी करके क्या फायदा, तुझे क्या करना है, आँटी, अंकल की आँखे तो खराब नहीं हुई ना, उन्हें अब तक जश्मा भी नहीं लगा, सुई में आराम से धागा डाल लेके, क्या बात है, ऐसी आँखों के लिए दिन भर वेट करूँगा, तब ही कोई गलत करो, दोनों मिलकर साथ ही उनके पास ही चले जाओ, God bless my Thomas, nothing to worry, he's out of danger, thank you doctor, सुना तुमने, मेरा Thomas बजग गया, let us go and see, I can't see, पहले you go and see, happy married life, auntie, hey Gautam, भगवाल, मुझे लगा था, आपके सिर्फ आखे ही नहीं है, लकिन आपके पास तो कान भी नहीं है, क्या हुआ अबे, हमें खाने के लिए, चिप्स, पीने के लिए, दारो, सब दिया है ना, ओ, ओ, चखने के लिए, कुछ नहीं है, इसलिए मैं, आला चुप रहा है, 25 साल सब भी क्मांग रहा हूं, उन्हें सुना यह नहीं देता है, क्या, मेरे और कोई सपने ही नहीं है, क्या, एक लड़की, दो आखें, तीन बच्चे, और साट साल की जिन्दगी, यह भी ख्वाइश पूरी नहीं हो रही है, यार, छे, तुझे एक बात पता है क्या, क्या है, क्या बोल, सुभा ट्राफिक में वो लड़की, वही पॉफिम ओले लड़की, हाँ, उसी लड़की ने मुझे रिजट कर दिया, और सिर्व वही लड़की नहीं, मेरी आखें ना होने की वज़े से सभी मुझे रिजट कर दिया, आखें नहीं सकता, लेकिन प्यार तो मैं कर जाएगी, तो नसदी का, तेरी दो, क्यों, अभी जब इंसान ही नहीं दिख रहा है, तो फिर दिल कहां से दिखेगा, अरह सब हो जाता है यार, अभी तु लड़कियों को जानता ही कहा है, जब लड़की किसी से प्यार करती है ना बटा, तो वो यह नहीं देखती है कि गर अभी वे अमीर है कि तेरी तरह अंदा है, अगर ऐसी लड़की मिल गई तो तेरी लाइफ पलड़ जाएगी, मैं बोल रहा हूं लिख ले, और यह मत सोचना कि ऐसा सिर्फ फिल्मों में ही होचा है बेटा, अब जल्दी चल जनतावार बंद हो जाएगा, अचा सोचना हूं को स्विख लुख लिख लिख लोगा एदाघ्याइगा, मैं अब जल्दी चल जनतावर चंटाव पल्दी च्यक्तावर आएगा अब यह मत सोचना कि ऐसा सिर्फ फिल्मों में ही होचा है बेटा, थैनक्यू, अब जलना, और भाइग अर बाइग अनदे यहां सुबावा ल वेरी नाइस ये कार का कलर आपकी टेस्ट है मुझे ये कलर बहुत पसंद है और रूम पर जाने के बहुत बताता हूं चल चल पीछे बैट चल बैट रहा है जाना है जंता बार सोच रहे थी आप लोग उन्य ड्रिंक किया है थोड़ा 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 थमसा पिया है और उसके अंदर विस्की मिलाई होगे तुने मिलाई क्या वैसा कुछ नहीं है देखो नाटक मत करो पीकर चलाओगे तो तुमें ही नहीं सामने आने वाले के इसके बारे में मत सोच पीओगे तो क्या मिलेगा तुमें बीयर पीने से अच्छा है पानी पीओ वाइन पीने से अच्छा ही रहता है और वाइन में 75 परसंट जूस अब पी लिया तो क्या है गलत है वह बोल्ड रही है ना विया बेरी सॉरी जी तुम लोगों का प्रॉब अभी तुम्हारी ड्रिंक का कॉंसेंट्रेशन पूरा लाफ के ऊपर डाइवर्ट हो जाएगा हो गया समझ यह तो गया बहन जी आपको मालूम नहीं पढ़ रहा है क्या इसने थोड़ा ज्यादा पी लिया ना अब चो बैटना आप बोली है ना कभी भी पीने का मन करें तो अपनी आख के बन करो और उस लड़की को याद कर लो लाइफ में बॉटल को टच नहीं करोगे आपका आइडिया एक दम अच्छा है आप लोगों को यह उतर ना था अब इसकी तो इतनी जल्दी पहुंच गया है दूसरा कोई नाम बदाना चाहिए था ना चाहिए था था थैंक्यू थेंक्व और कर लिया क्यों सब लोगों ने मुझे रिजट किया इसलिए अब ऐसे दिखाऊंगा मैं देख सकता हूं मेरी आखें और बताता हूं, सबसे पहले तो उस लड़की का ओफिस, कॉफी पिने के लिए रेस्टरांट और जॉगिंग करने के लिए पार, सब के फूल डिटेल्स चाहिए क्या भी हॉस्पिटल में लेकर आया है? कोई मुझे आखे देने के लिए ऊपर चला गया क्या? असली बात बताओंगा तो चला जाएगा तू, वो लड़की यही आखों की डॉक्टर है अच्छा वो आखों की डॉक्टर है, तो हम भी तो लॉब डॉक्टर है, अपनी तो पुरी डॉक्टर फैमिली लगती है की अधिक अधिक पॉर्च सुख वारत के लिए होस्पिडल ने रखा है, इसकी बीडिटेल चाहिए, चलना हुँँग यह होस्पिडल का कैंटिड है, मेरे बोलने से पहले हिलमात वो रोज यही लंज करती है करेंट आढ ढग किया एंग कि कि अग कर्सके अग विपाया एव पित्व प्रविप पेढ़ है है अगे कि अग को ऑग ऐ दॉन को से अग नहिंग totaुन आ पूप अग रोग कि अग अग जब जब एग हुआ मैडम ये रिपोर्ट्स देखिए मेरे रूम में रख दो मैं आकर देखती हूँ ओके मैडम हलो ममी बेटा तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए लड़का देखा है वो तुमसे मिलने हॉस्पितल के कैंटीन में आ रहा है उससे मिल लो बैटी उचे शादी की क्या ज़रत है आ नौट इंडरस्टुन शादी की नाम से ड़ती क्यू है किसी से प्यार करती है क्या मुझे टेंशन हो रही है समझ गया ना मैं पॉफेक्ट हूँ सीक्रेट टेंटेशन वह आ गई तो डॉग स्कॉर्ट से भी डेंजर है तो ब्लूटूथ में रहना और कोई गल्ती मत करना तो भाग जाओ क्या इनफॉर्म करता रहे है फिलहाल थोड़ा दूर रहे हाई हाई आपका लव डॉक्टर गौतम आ चुका है अभी आगया हूँ तु क्यों अगया है अपना अफम जाके वहां बजा कहां चली गई यार उस तराफ किस तरफ पचलना और राजेश सोचा था घरवालों की बसंद बहुत सीधी साधी होगी मगर तुम तो बहुत होट है क्या मैं बहुत खोले वीचारों का हो और खोले-खोले लोग मुझे बहुत पसंद है अगर हमें क्लोस होना है तो हमें खुल्ना होगा अगुलना बता आ बाता बोहं है क्ला प्ला नंद civ तुम्हें क्या चाहिए खुल के बोले वन चॉकलेट आइस क्रीम चॉकलेट खाओगी बंच्ची हो क्या दाद खरा हो जाएंगे कुछ और मंगाओ और कैंसल वन चॉकलेट आइस क्रीम टू स्पून्स ओके सर्थ मेरे बारे में जानती नहीं हो क्या वो लड़की तेरे राइट में आपको ही यहां इसके घरवालों को मैं पसंद नहीं हो और अगर पसंद ही नहीं हो तो वह लॉब क्या है ब्रो मैं भी तेरी तरह बिल्कुल खुला-ख रहता हूं वैसे इससे शादी करने वाला तू ही है ना कॉंग्रेट्स मेरे गल्फरेंट के बारे में कुछ बोलना मता वह बहुत ही अची है ब्रो एक बार मुझे फीवर आया था तो फाइफ डेज मेरे घर में मेरे साथी थी पता है नहीं पास दिन रही थी खुल्लम खु तुम ऐसे दिखा हो जैसे तुम इसके हस्बंड हो खुल्लम खुला और मैं इसका बॉइफ्रेंड बन कर रहूंगा खुल्लम खुल्ला एची इतनी गंदी बात तो आसता किसे ने सोची नहीं होगी तो एक बर सोच लो ना सुनक ही उल्टी आ रही है अरे खुलके बोलने के कहा तो इतना खुल गई मैं जा रहा हूं रो प्रो प्रो अरे एक बर सोचो तो से एक चुपर है थैंक यू यू हल्प मे लॉट इसे पता थोड़ी दर पहले तुम्हें फोन पर बात कर देवे सुना ओ ओके तुम यहां कैसे आपने तो कहा था था कि कोई अच्छी लड़क अच्छी लगी है तो इस लव डॉक्तर से कंसल्ड करो अभी आपके लिए लवली सॉंग प्ले कर रहा हूं एंजॉय खुदकी तो ट्यूब लाइट बंद है और दूसरों के मामले में उंगली करता है यह हेलो नेत्रा मैं किशोर वोल रहा हूं अ गौतम प्रोग्राम में है थोड़ा अर्जिंट है क्या जल्दी से बीच के पास ठीक है आते है बाई कौन है वे गल्फ्रेंड थी हावे यह इस आफरिकल फेस की भी गल्फ्रेंड हो सकती है क्या मेरी गल्फ्रेंड नहीं गौतम क में बहुत इंट्रेस्ट है आज के लड़कियों को क्या हो गया लंगूर के हाथ में अंगूर क्यों आ जाता है मुझ में ऐसी क्या कमी है कि मुझसे लड़की नहीं पड़ती क्यों बैसुदर्शन किस पर जल रहा है तू हां इसका तो कामी है अरे नेत्रा ने फोन किया था अरे तो चलो फिर तुम यही रोको मैं यह प्रोग्राम के लिस्ट दे कर आता हूं जल्दी आ जाना आता हूं वांटर्ट सर सब्सक्राइब कर दो अरे सुख जाएगा कैसे पता चला इसे कि थैंक यू है क्या बात है अचानक बला लिया अशे पहले बताया हो तो तो प्रिपरेशन करके आते ना प्रिपेरेशन तो आफिस से लीव लेकर आ जाता ना वैसे हमारे होस्पिटल ने आई डोनेशन केंप लगाया है ओ वेरी नाइस पर यहां कोई भी आई डोनेशन के आगे नहीं आ रहा हो न आपका रहा न हम आपका लेखंगे तो लोग इंस्पार हो कर आउगे है इसलिए बुलाया है तोमें बिला और इसमें बड़ी बात है देदेंगे ना बेटा आखे को बॉल लाई है आखे डेने और पीलेटा आँखे देनेखे जरूर देनेगे आथ आज नहीं तो देदेगा आके है तेरी आज नहीं तो कला जाएंगी ना जाते वग उसे रखकर क्या करेंगा वापस लोटा देंगे तो विस्सा बराबर चल तेरा नाम भी लिखा दे थैंक्यू साइन करो अब पहले तू कर अब यह पैंक्यू सो मट देखा आपने कितना आसा जिसकी आखे नहीं यह वो अंधा नहीं है बलकि तुम लोग अंधे हो जो आखे रहे कर भी इस तरह सोचते हो खर कोई हम क्यों दे हैं हम क्यों दे हैं ऐसा ही सोचते हैं इसलिए आज के दमना ऐसा है नहीं तो अंधे लोग कब की दुनिया देख चुके होते हैं बरने के बाद जो मिट्टी में मिल जाएगा उससे इतना प्यार किसली है कि एक अंधा पैदा होता है तो उसे हम नहीं रोग सकते लेकिन वो अंधा ना रहे ये तो हम कर सकते हैं याद रखना इस वाट को वाओ आखों के बारे में क्या अच्छी बात कहीं वो तो प्यार में पड़ गई होगी मतलब पेशिंट को अंदर भेज दूं क्या मत भेजना किसी को भी मत भेजना सारी अपाइंट्मेंट्मेंट्स कैंसल ओकी सारे गीता तुम भी मता ना ओकी सार इंट्रस्टिंग कंटीनू करें लोकेशन कॉफी शॉप है कॉफी शॉप में क्यों लाया है मुझे सप्राइज तुम यहां बैटो मैं भी आती हूँ ओके आल बीबाद सप्राइज ए राइट में जा राइट में जा क्यों लेट में बैठ नहीं क्यों नहीं वो लडगी मान जाती है तुसकी गोद में बैठ जाना है गुद मॉर्णिंग मैम जैसे कहा वैसे ही डिजाइन किया वाव सूप अल दे बेस्त थांक्यू इस इस पर यू कोफी तो बाद में पीलूँगा पहले सप्राइज क्या है वो बताओ ना वो क्या है पोगी कॉफी बताएगी कॉफी बताएगी मतलब मुझे क्या पता मैं तो वहां से बहुत दूर खड़ा हूं बैए यह क्या इसने तो कुछ देखा भी नहीं है चे बेस्ट कॉफी बेस्ट है वर्स्ट वर्स्ट है पुरा जागी है यह क्या हो रहा है मतलब पसंद नहीं आया? बिल्कुल नहीं तुम्हे यह क्या किया बस कॉफी पसंद नहीं ऐनों पर आप खंद तो कॉफी ब कंडल कर था आयले भादमें आपक पी चक्र पूह यह चेह दो अननी बड़ी बड़ी आंखे हैемся निचे देख नहीं सकते हैं अपर इसे सचा ही बता अबना उसकी ट्यूब लाइट फ्यूज है नेत्रा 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 सुरी नेत्रा मुझे बदलने के लिए किसी अच्छी लड़की से प्यार करने के लिए बूला था ना वो लड़की तुम्ही हो I love you. Hey, who are you? What is this? मुझे I love you क्यों कह रहे हो? Sorry madam, sorry madam. Same perfume है तो नेत्रा होगी क्या? Sorry madam, इसे दिखाए नहीं देता है. Oh, it's okay. ये देख नहीं सकता? पहले चेश्मा उतारू. तुम ब्लुटूथ निकालो. तुम अंदे थे और मेरे साथ गुम रहे थे, पर मैं तुम्हें नहीं पैचान पाई. मैं कितनी बेवकुफ हूँ. एक तम सही कहा? आखे डोनेट करोगे तुम. उस दिन इसी की वज़े से इतने लोगों ने डोनेट किया. तुम तो चुपी रहो. तुम्हारी वज़े से चीट किया है. ऐसे गुम्राथा जैसे सब कुछ देख सकता है. प्राक्टिस मेक्स में पर्फेट सिस्टा. जब कोई बड़ा लोकेशन होता था, तो हम एक दिन पहले जाकर वहाँ प्राक्टिस करते थे. और अगर लोकेशन छोटा हो तो यह ब्लूटूथ है ना? ऐसे है? इसका कोच बनकर मैने बहुत प्रफ्वी भूट आई है. इसे मारने की कह जुरूत है? मैंने जो भी किया तुम्हारे प्यार के लिए. अब पकड़ी गाये तो कवर कर रहे हूँ. नहीं, मैं सच बतानी माला था, लेकिन उससे पहले. बस करो. मुझे और बेवकूफ मत बनाओ. मैंने इतना जुट बोला तो तुमने मान लिया. और स लेकिना हूँ. लेकिन कभी दर्द नहीं हुआ. लेकिन अब बहुत दर्द हो रहा है. चल चलते हैं. मैं बहुत अनलकी हुए. अंधाओं सोचकर माता पिता बच्पन में मुझे छोड़कर चले गए. दोस्तों को आके मिले तो उन्होंने भी मुझे छोड़ दिया. और अब इसने भी मुझे छोड़ दिया. तो इतना दुखी क्यों हो रहा है? तेरे जैसे इंसान को मिस्स किया दुखी उसे होना चाहिए. मुझे आखी मिलेंगी ना? या फिर मैं लाइफ लॉंग ऐसे ही रहूंगा? किशूर तुम अर्जिंटली हमारे हॉस्पिटल में आओगे? मैं आए कमिन सर्थ? मैं आखी मेरे फ्रेंट को डोनेट करें तो अच्छा रहेगा. इन आखों के लिए बहुत लोगों नए अप्लिकेशन डाले हैं यह तो तुम भी जानती हो. आपको ही मेरी हल्प करनी होगी. आइड़ तो आंसर सो मेनी कीपर. के लिए और यह सतालना तो विल्प राप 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 रोगों होगी रुए मुझें आपका डोगों मते हैं इस पिन स्फियाइए मुझे आट यह यह डेक्ति हैं रोगों होगों होगों आफ्योल तो अट्लां कि दो गुक्रेम ठाहिए एक अचाया मुझेश्य के अच्ए करणया तो जनरेटर है ना किया रॉक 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 दॉक रॉक डी सब्कूटर में मैं औरlike आखे दे रहे हैं, मुह बंद कर अपना, सारी डॉक्टर, मैं देख सकूँगा, यह गैरेंटी तो है ना, जरूर आ जाएगे आखे नहीं है इसलिए, एक लड़की नहीं मुझे छोड़ दिया डॉक्तर हाँ, लेकिन आखें मिलते ही, उससे ज्यादा खूब सुरह लड़की ले जाकर उसके सामने घुमाऊंगा आखे डॉक्तर, अभी समझी, अगर मुझे नहीं दिखा तो, तो जिन्दगी भर नहीं दिखेगा वन मिनिन, अब दीरे दीरे आखें खोलो, हाँ खोलो अरे पाब्रे, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ये क्या, ये क्या, तुम सब लोगों ने मुझे धोखा दिया, मैं चुप नहीं रहूँगा, मैं पोरे आ हॉस्पिटल पे केस कर दूँगा, किसी एक टॉक्टर को भी नहीं छोड़ूँगा, पहली भूल देता कि अभी दिख रहा है है दिख रहा है दोक्टर मुझे सब कुछ दिखाई दे रहा है कि अरे याद मैं जाना मुझे मैं तेरा फ्रेंड किशोर अभे किशोर तू इतना गंदा दिखा है अरे मजाक करना हो याद उजे आंके मिल गए मैं देख सकता हूँ अरे आजा मेरे गलेख में आजा मेरे दोस्त पर देख सकाओ पुछ आखे मिल गए तुझा अच्छ निगर जाएगे अपर सिमेट नगया किसी कि रिए आप कि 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 किसके यह वो करी मेरा उदुसका क्या संबन्त है कि कि भो सबना था बोल जाओ से अब तो डबन डबल नाइन नमबर वाली गाड़ी पता नहीं समय कहा होगी और पता नहीं होगी भी या नहीं सच कर नहीं और नहीं हम ठीक है कर अ पंडेजी, मेरे बेटे के नाम से पूजा किश्या क्यों आये हो यहां पे मंदिर क्यों आते हैं सर माधा टेगने आप तो जानते ही हैं यह भगवान कितने पावर्फुल है एक साल पहले मां स्मगलिंग करता था इसलिए कस्टम आफिसर मेरा कॉंट्रेक्ट कैंसल कर दिया था तब मैंने इस मंदिर में पूजा करवाई एक हपते के अंदर इन्होंने उसको बुला लिया इस बार आपने मेरा माल सीज करवाया है इसलिए आपके नाम के पूजा करवाया है अगर काम हो गया तो बकरे की बली दूँगा और अगर नहीं होया तो क्यों बे दमकी दे रहा है तुझे देखकर मैं क्या मेरा चार साल का बच्चा भी नहीं डरेगा वो तो सिर्फ चार साल का है मुझे नहीं जानता इसलिए वो मुझसे नहीं डरता लेकिन तुम तो 40 साल के हो और मेरे बारे में जानते भी हो इसलिए तुम्हें मुझसे डरना चाहिए जा यहां से कि अब अब आके तुझे वगवान ने दी बाइक तुझे मैंने दी फिर परशान क्यों कर रहा है इतने दिनों का गयाब कवर कर रहा हूं अरे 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 बाब रहे हैं सॉरी यह तुझे उटा अरे बगवाने मुझे आंखों के साथ एक परी भी दे दिया का है उधर देख आते लाई मौना शुरू कर दिया आचा वह आता है तो मार दूंगे अब बोलना कैसी है एनी ट्रॉबल है चलने का यहां से चलो निकले वहां से ऐसे खड़े हो जाते देखने के लिए सॉरी हां मेरे ड्राइविंग तो परफेक्ट है लेकिन मेरे दोस्त को पीछे ठीक से बैठने नहीं आता है वैसे आपको चोड़ तो नहीं लगी ना आवा सुनकर वो पैचान लेकिन मैं उसके जैसा नहीं हो मैं तरह कैसे दिखते हैं तुझे कैसे पता है इससे ज्यादा खूब सरुत हो कि तो मुझे क्या मैं तो इसे फिक्स करना हूं ज़िए ि अरे सुनो आइ लव यू क्याक है सब क्या है वहां मडर करके आयो और यह कॉमेडि कर रहे हो पकडे गय तो सेक्षन 499 7 क्या है तेरी बाइटे करके बाइटा आए ह। इस्टे पकड़ें थो के आधार पर 14 साल तक जेल करते रहना कॉमेडी हैं वकील साहब 497 तो नाजाय संबंद की धारा है मेरा मतलब है कि 376 लग जाएगा तो रेप केस होता है तो कौन सा सेक्षन है वो तू ही बता दे अपने आपको कामना भटमलानी समझते हो क्या कामना भटमलानी नहीं भाई वो राम जेटमलानी है और वैसे भी इस शेर में किसकी हिम्मत है जो भाई को एरेश्ट करेगा जुक्जा भाई से मिलने के लिए पर्मिशन लिए गया है अरे वह बाप जी मडर करके यहां आके तुम दिर्यानी खा रहे हो सर एक बहुत बड़ा हीरो मेरा बाप है लोग कहते हैं के स्री देवी मेरी बीवी है यहां हर किसी को कुछ भी कहने का राइट है सर लेकिन उसके पड़के सुनारे वकील अरे तुम चिकन बिर्यानी नहीं का रहे हो मोर का मांस खा रहे हो और जमानत भी नहीं मिलेगी इन छे महनों में मैं तेरे खिलाफ सारे सबुत निकठा करके तुझे हमेशा के लिए अंदर करवा दूँगा बापची अवे किसने मुझे मोर का मांस अरे यार यह क्या हो गया पूरी दुनिया को जितने वाला अलेक्जेंडर बुखार से मर गया इतने लोगों को मारने वाला देखो एक मोर मारने के केस में अंदर जा रहा है अब जाने दो आज रात को मैं किताब पढ़ूंगा और कल सुबह बताऊंगा अई इडिएट देखकर नहीं चल सकते हो क्या सौरी सौरी क्या सौरी वोलोगे तो चले का चोड़ो ना यह सौरी बोल रहा है ना तो मैटर कहतम हो अब चलो यहां से क्यों छोड़ो इसे तुम्हें सबक सिखाना चाहिए और तुम मुझे कह रहे हो अरे तुम भी ना क्यों मुझे क्यों वोला है बें इसका आभ आ ब करोण नहीं ड्रमा है है कि इतना चीट किया है मुझे थी किया था ना फाइं हलो उसके छोड़ो अपो है तूम जैसे धोके बात से तो तो मैं बात नहीं करोंगा तो तुम्मने क्या किया मेरा कि funding मुझे ही वापस दिया अरे तो उस समय मेरी पोजिशन बहुत ही टाइट थी ना मैं क्या कर सकता था आज सिस्टर तभी मोदी जी ने पुराना नोट बंद कर दिया था देखो तुमने भी गलती की मैंने भी गलती की हिसाब बराब काय का हिसा बरा बरा इसका मतलब पता है मेरा इस दुनिया में तेरे अलाबा कोई नहीं है इसका मतलब चांती हो तुम्हारे बिना मैं मर जाओंगी जो भाशा तुमने तीस दिरों में सिखी है वो मैं तीन दिरों तुम्हें क्या किया बोलो आज तेरी आखें इसकी वज़ा को ने पता डॉक्टर हिडिम बेए वह नहीं यही है तुम्हें दुनिया दिखाने के लिए इसने बहुत परिशानी उठाई है तुम्हें आके दिलाने के लिए टीम के हाथ पर जोड़े साथ में रहकर आपरेशन करवाया है मुझे क्यों नहीं बताया मैंने तुम्हें हिल्प की है फीवर किया है इसलिए तुम मुझसे प्यार करो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं जाती थी सूपब सूपब है तुम प्यार में तो जीत गए तो फिर आखे निकाला की चाहते हो ठीक उसी वक्त मेरी लाइफ में एक विलन ने एंट्री मार रही है जलो बार जो मैं चाहता हूं वो देखर तुम जा सकती हो बिल्कुल नहीं कम से कम तीन स्यादा बात की ना तो एक दूंगी बाई अच्छी है ना बहुत अच्छी है मेरे डाली को जिसने पैदा किया ना उसे तो प्रणाम करना चाहिए तो देर किस बात की मुझे ही प्रणाम कर लो सर आ उसका बाप तो मैं चपपल से मारूंगा तोने बे तेरा ससुर आफ्टर आल तीन चार हजार रुपए लड़कियों से भीग मांगता फिरता है और तू मुझे अपना ससुर कहता है वो पैसा नहीं है सर पर तू तो तीन कह मांगा है पब्लिक प्लेस पर तू किसी लड़की से किस मांगेगा एक पिता की सबसे गलत है लेकिन अगर एक लवर होकर यह सब नहीं किया तो यह तो उससे भी बड़ी गलतियों कि यह बताओ तुम करते क्या हो जोकी हूं सर जाकी मतलब तुम रोड पर अंडर वियर देख रही जो अपनी बेटी का हाथ तुझे दूँ लव करता हूं सर उससे जदा और क्या कॉलिफिकिशन चाहिए अरे वाह इतना बड़ा आशिक है तुझे तो फिर आज़ा बेटा देख लेता हूं तुझे ब्लड सेंपल दे करा हूं ब्लड वो क्यो बीपी शुगर अलसर कैंसर एचाइवी यह बीमारियां कहीं तुम्हारे शरीर में तो नहीं यह जानना है मुझे एचाइवी मुझे की होगा सर मैं तो जेंटलमेन हूं सर मुझे ऐसा कुछ भी नहीं पर मुझे तो है क्या डाउ क्लीन सर्टिफिकेट पॉफेक्ट है देख लो देख लो ओके नेक्स्ट टेस्ट इस जगे को जानते हो जानता हूं एक गुंटे की कीमत यहां चॉबीस हजार है यह बता यह आपकी कितनी है और दहज में मुझे कितनी दोगे बड़ा शयाना है तु मैं तुझे यहां जग फिटनेस टेस्ट फिनेश अभी 19 राउंड बाकी है 19 राउंड रात को आप पीने वाला राउंड समझ रहे हो क्या यह से नहीं मानेंगे हलो अगर तेरा बाप शादी के लिए रेडी नहीं होगा तो तु मेरे साथ भाग सकती है क्या पापा मानेंगे तो ही शादी होगी और नहीं माने तो नहीं तो किसी और से शादी करनी होगी पासा पलट गया ना पीच में ड्रिंक ब्रेक भी नहीं है क्या हाँ बिल्कुल आराम से बैठ कर प्यों लेकिन शर्त यह है कि गिंती फिर से शुरूर अगली बार में रुकूंगा ना तो मुझे चपल से मारता है पूरे हो गया है तो हम चल जाएगा ना चला लूँगा थोड़ी बहुत फिटनिस है अब नेक्स्ट इतने आराम से चलाएगा तो हम घर कब पहुचेंगे बहुत थक्याओं से अभे तू साइकल नहीं चला रहा है वाई चला रहा है मेरा दामा ड्राइविंग में चैंपियन होना चाहिए एकसिलेरेटर बढ़ा दिया ना तो सालिंस सर तो बन जाने चाहिए तो ऐसा है तो आप देखिए सर अब यह को पानी पीने मिला मुझे वह ब्रेक फेल हो गया है जान भूज का ठोकाय बोलना जा उखाड लेगा यह चुप रही है मैं बात कर रहा हूं यह सर बाइक को जब कर लो किसर कल कोड में फाइन बरके छुड़ा लेना अधा करना तो पड़ेगा ही ना मैं निकलता हूं काम हो गया गुड़ बाइ मैं खुश हुआ बत्स कल सुबह घर पर आ जाना शादी कहा करनी है कितने लोगों को गेस्ट के रूप में बुलाना है कितना फर्चा आएगा बैठकर सब डिसकस करें वैसे अंकल ने मुझे इनके बार में अब तक अभी बताया नहीं है यहां बीपी कितना है एक सो नबभे है क्या इसे उतारो और नॉर्मल में लेकर आओ कल अपने बच्चे होंगे तो यह खिला सकती है ना मैं आपका होने वाला दामादू आशिरवाद दीजिए सासुमा देली मा नहीं नोक्रानी यह सब क्या हो रहा है जानता हूं कभी-कभी हजार के नोट से ज्यादा सौ की वैल्य होती है नेत्रा संतुर ममी यह कौन है आप खूबसूरत हो इसे कॉंपलिमेंट समझ कर एक कॉफी लेकर आई है ना अभी लेकर आते हूं बहुत ज्यादा हो रहा है ज्यादी उपर ही है तुम तो टेंशन ले रही हो मैंने सारे टेस्ट पास की है अब तो सिर्फ हमारी शादी होगी यकीन नहीं हो रहा है अपने बमेत नेत्रा के ऐसे मिलने आया ओँ सर अधे लुगोस के वात करूँगा मैं यहां नेत्रा का भादर वोलना आप किसी दूसरे नेत्रा के फादर होंगे ज़रा याद कीजिए पूरी दुनिया में यहीं मिला डैडी तु यह तुम्हारे डैडी है तो कल मेरे जिसना टेस्ट ली ए और शाधी की बात करने के लिए जिसने घर पर बुला है वो कौन है तुम्हारा दिमाग तु ठीकाने पर है ना सच कर आउने तरह उनके कहने पर ही मैंने इंके गाड़ी क करते हैं मेरी गाड़ी का प्रेक तुमने पर इसमें मेरी कोई गलती नहीं है उसके कहने पर मैंने यह सब किया था कौन है वही सर जो मेरे साथ में था आपने भी तो देखा तुम्हारे साथ में कोई भी नहीं था बूड मार्णिंग सर आओ सिनू पहचाना इसे याट सर रा आप युहीं बड़ आ रहे थे तो मैंने सूचा कोई प्रॉब्लम होगा हां सर मैंने भी ऐसा ही सोचा अरे मुझे क्या प्रॉब्लम होगा उनके कहने पर ही तो मैंने सारे टेस्स कर वा है वो बोल रही है तर साथ कोई भी निंदा फिर भी ड्रामा क्यों कर रहा थू कोई नहीं था ना अभी प्रूफ करता हूं सीसी टीवी फूटेज निका लिए हलो तुम्हारे रिसेप्शन का सीसी टीवी फूटेज दिखाओ ओके सर हां यही प्ले करो जी सर कि अब समझ में आया तुझे यह कंफर्म पागल है इसके साथ कोई भी निए फिर भी अकेले बाते करता है चल चल कि नेत्रा नेत्रा सुनों नेतरा मैं सच कह रहा हो नेत्रा कल मेरे साथ रंशीट कुलकरनी नाम का आद्मी था क्या नाम बताया रंशीत कुलकरनी कुलकरनी ہा तैदी एक मिनेट मैं आभी आयई कि तुम इन्हीं के बारे में बोल रहे हो यहीं तो था तुम्हें पता भी है क्या इन्हें मरे दो मेने हो गया है और इन्हीं की आँखे तुम्हें मेरी है अब इस पागल से क्या बात कर रही है है मेरी बेटी अगर किसी घरीब से भी प्यार करें तो भी सोचूंगा मैं लेकिन एक पागल को उसके पास भी नहीं आने दूगा अगली बार मेरी बेटी के साथ दिखाना शूट कर दूं अधिक है चलो अगर यह मर चुका है तो कल पूरा दी मेरे साथ कौन था लड़की का बाब हूँ भाई मेरा दमा ड्राइविंग में चेंपियन होना चाहिए ससूर जी कहो ना क्या तुमने सफर किया आत्मा के साथ मजाग कर रहे हो सच मैं सर यह देखिए सर यह यह तो तुम्हारा कहना है यही है वादमी फिजिकल टेस्ट मेंटल टेस्ट क्यों कर रहे हो आपको तो बस दो तिन डाउट है सर मुझे कौन सौल करेगा उसे किसे पूछू इसके बरे में करमों का भले सब समझ गया इस आत्मा के डर से तुम आखे निकलना चाहते हो यह क्या रहे हैं सर इतने साल उबांद आखे मिली है तो अब इतनी चोटी सी बात के लिए मैं अपनी आखे कैसे निकल सकता हूं तो फिर आख कौन से इंपच हूं आखे था निकल जबांद आखे वहा ए भुम आखे हैं था ओड़िया आखे से तुम आखे हैं आखे हैं ऐसे निकलना आखे हैं आखे हैं आखे अईितने दो लिएक अज़ आखे रहें बाहर आ जाओ ना अरे मुझे देखकर इतना डर क्यों रहे हो मैं भी तो तुम्हारी तरह हूँ फर्क इतना है कि तुम जिंदा हो और मैं पर गया हूं बस इतना इसी दे सीथे बताओना तुम भूत हो लेकिन मेरा पीछां क्यों कर रहे हो वह इसलिए बेटा कि तुम जिन आ दो ख्वाहिशे उसे पूरा कर दो तो मेरी आत्मा परमात्मा में मिल जाएगी और तुम्हें टॉर्चर से मुक्ति समझ गया अच्छे से समझ गया मतलब आपके नाम पर अन्दान करवाना है और फिर पूजा करवानी है बस इतना ही ना बस समझ लो कुछ ऐसा ही है इसमें पहले तुम अपनी पाइक तो रोको यहां का शाही खाजा बहुट लिए उसके लिए इतना दूर आना था क्या यहां शाही का मिलेगा दरसल मेरे एक दोस्त को शाही खाजा कर पसंद्द मेरे मरने से पहले उसने मुझे मुझे मागा था मैं मर गया मैं उसे खिलाने पह पापा ऊई याया है शाही खाजा मांग रहा है हुआ ए Rub कि इतने पर जाए तूमें popular कि अ cier CBD इसे लिए तुम्हे एक लाकि लाने को कि अरे बात तो सुनिए अगर तुमने ये काम किया तो दो खोरी हो जाएगी यह किस से बात कर रहा है पैज़ को पाकेट ले गया नहीं संभाल कर ले जाना पता नहीं हो लॉयर भाई को अभी तक बेल नहीं मिलिगया उस लॉयर को वोट पैंड कर सेलपी लेने के अलावा कुछ भी नहीं आता भाई बस-बस यहीं पर रोको रोको यह कौनची जगह है क् यह दूंगा तो चले जाओगे ना मेरे एक और दोस्त को मैसूर पाक देना है उसके बाद में चला जाओ उसका किता लाख लगेगा क्या पता का फस गया मैं यह रुजा भाई से मिलना है क्या काम है यह लीजी है क्या इसमें शाही खाजा भाई को पसंद ना ठीक ठीक है को एक कुलकर यह था शाही खाजा दिया आए अरे जल्दी आओ ना स्टार्ड करो चलो जल्दी शार्ट करो यार अरे क्या हो गया यह सट्ट्र क्यू नहीं हो रही है होगी आप भूध रोकर भी इतनी जल्दबाजी किसी है एक बात बताऊ तुमें तुमने उन्हे शाही ख तक डेन रुख। सरुसरू सरु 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 मुझे को वारणा चाहता है? गॉप अभू था। यह मैं नहीं जानता था। तुम मुझे मारना चाहता है? मैं कुछ नहीं जानता है, वुषब कामुसा अत्मा का है इस रिए रांट ले दुगा? Sir, Sir, Sir. Sir, Sir, Sir. वेरे बात पर गाल तू? पुझे पन्हें, मैं तुझे, रोर्षे। यहिए, सर्फीलिस मच पर गाले, Sir, मैं पन्हें, मेरे कोई पर कुछिए, Sir, मैं पर जूनिया.. अरे बाप्रें? गया थे? Sir, Sir, रे बाप्रें, मेरे हाथ से मर्डर हो गया? तुम पिता? मुझे शोड़कर कहां भाग गय थे? अरे भाई, भागता नहीं तो मैं मर नहीं जाता तुम तो अल्रेडी मर चुके हो ना? अरे हाँ यार मैं तो टेंशन में भूली क्या तुम्हारा दिमाग ठीकाने पर है या नहीं? क्या हो? शाही खाजा की जगा बॉम देकर अंदर भेज दिया थोड़ी देर और होती तो मैं भी मर जाता डाइरेक्ट मारने के लिए कहता तो मारता क्या? इसलिए मुझे ये प्लैन बनाना पड़ा मतलब तुम्हारी दो खुवाईश? दो मर्डर्स मतलब वो मैसुर पाप? वो अगली सुईटिश इंपॉसिबल जितना भी ट्राइ करो मेरे हाथों से दूसरा मर्डर नहीं करवा पाओगे अरे, मेरे बेटे, ऐसा मत कहो जब बाप जी के बारे में पता चलेगा फिर ऐसा नहीं कहोगे वैजाग सिटी में उसने और उसके गैंग वालों ने बहुत पाप किये नहीं गए एक जनलिस्ट होने के नाते मैं उसके सारे काले कारणामों का परदाफाश करना चाहता था पर भी पोटों अच्छी आई है तेरे दो रुपय के पेपर के लिए मेरे दोस्तों करोड के माल को पकरवाना चाहता है तू यह गलत बात है वो दो रुपय का पेपर ही है जो गलत करने वाले को चाहे वो पीम हो या फिर पीम सडक पर ला देता है तयार रहना है इसके पास और क्या-क्या है चेक करो कैमरा अरे काशी बचना में चाहिए यह अब तुम ही मुझे बताओ जिन लोगोंने मेरी जान ली है उन्हें मारना गलत है क्या हाँ सो गए क्या सौरी सर कहानी सुनती मुझे नीदा चाती है मेरी आप बीती तुम्हें कहानी लग रही है आप बीती अगर ऐसा कुछ है तो अपने बेटे-बेटी को बताइए ना सौरी उसका कोई चांस ही नहीं क्योंकि मैं बैचलर हूँ अब जो भी करना है तुम्हें ही करना होगा अभी मैं एक टेंशन से बाहर निकल कर आयो तो मुझे दूसरा टेंशन मत दो मैं दूसरा मर्डर नहीं करूंगा प्लास्ट में इनकी मौत हुई है सर इसने मारा इन लोगों को कुल करनी नाम है परस और फोटो के अलावा और कुछ नहीं मिला है भाई दिखने में तो बच्चा लगता है लेकिन बहुत ही शातिर है बाई सर कोड का टाइम हो रहा है चलिए गंगा भाई सारे कैंग के तो ट्रीकर दबा रहा था मैंने गन उसके तरफ कर दी वास मर गया अब उसे मर्डर कहते हैं तुम्हां गया ही क्योता अरे मैंने ही किया यह मुझे वहां लेकर गये थे तुम्हारे देख हों से अगले डिश कैसे तयार करवानी है रेफ्रेंस के लिए लिए किस कर रहा है सबस्केね यह बता तु किससे कर रहा है अभई यैर को अदेने वाले कुलकरणी उसकी आत्मा आत्मा ए बगवान इसे आके देदी दिमांड बंद कर दिया क्या तू बोल रहा था वो सपना था आज ये कुलकरणी कहा से आ गया अभे तेरे इस पागलपन की मज़े से लगता है मेरी जान शरी जाएगी मुझे क्या बोल रहा है उनको बोलना तू एक और आप दर्मा एपियस यहां क्यों लेकर आया अगला टर्गेट यह है क्या नेत्रा से मिलना है यार मुझे पागल समझकर उसके बापने उसे बंद करके रखा है एक बार देखकर आता हूं ना अब मुझे जीना है यार प्यार के लिए बहुत हो नी अपनी जान दिये दोस्त प्यार के लिए प्यारमाली मरें साथ में उसका दोस्त क्यों मरें शु ए मैं दस मिनिट में आता हो अब शुच्छ प्श्च मिनिट मेरी मासह ओ योध योगो ईनो आई डाई गौता, क्या हो गया है तुम्हें डैटी को लगता है तुम्हें अद्में दिखाए देता है वो ना तुम होस्पिटल में ऐसे बेहव क्यों कर रहे थे तुम सच पे पागल हो क्या एए ऐसा कुछ नहीं है अचनक आखे मिल गई है ना तो इमाइजिनेशन की वज़े से सब हो रहा है अब सब पॉफेक्ट है अब तो तुम ठीक हो ना मेरे लिए कुछ नहीं है क्या कुछ तो रखाए होगा ना कुछ तो कि हग करने के लिए तीस सिकेंड्स किस करने के लिए दो मिनेट पंद्रे मिनेट से अंदर है उससे आगे तो नहीं निकल गया यह कैसी आवाज थी कोई आवाज नहीं थी सच में है यह कर दो पंद्रे मिनेट से अंदर है क्या कर रहा है जल्दी नीचे आवर्णा गाटू जाग जाएगा तू भी उपर रजा पाप आपकी गन तुझे मना किया था फिर भी मेरी बेटी से मिले के लिए क्यों आया तू उससे देखे बिना मैं मर जाता इसलिए आया सर मैं सच कह रहा हूं अरे अरे अभी कुछ मत कीजिए मेरी सारी उमीद इसी लड़के पर तो है पहले मेरा काम हो जाने दीजिए तब तक सबर रखिए उसके बाद इसके टुकडे टुकडे कर देना मुझे फर्क नहीं पड़ेगा अरे जानी की पक्राइन करो किस से बसक्रां और किसे सरा आपकी बेटी से वह हो ciao करे तो कुछ नहीं बोली हायं तो उसके मोलने से पहले यह मैं बता रहा हुँ ना इस पागल से तुने कैसे पैयर किया है अहा सर मैं पागल हूँ लेकिन आप जो सौचने वैसा नहीं आपकी बेटी के लिए पागल हूँ मैं ये फील करता हूँ, इसलिए मैं पागल हूँ, सर और मेरा प्यार आप समझनी बारे, इसलिए आप पागल है हाँ, तु बिल्कुल ठीक क्या रहा है वो तेरी बेटी से इतना प्यार करता है और तूसे पागल क्या रहा है तुझे पता है जवानी में तेरे पिताजी मुझसे मिलने के लिए नमक सत्याग्रह छोड़कर वापस आ गए थे बासी चावल के लिए सत्याग्रह छोड़ दिया और उन्होंने मेरे किये चुक करो यह पागल नहीं है ऐसा तुम बोल रही हो न एक हप्ते तक तुम यहां पे रहेगा सब लोग तुझे आपदर करेंगे अगर तुन्हें कोई हरकत की अकेले में बढ़ बढ़ किया न तो मैं नहीं तो इन सब की नजरों में मैं तुझे पागल बना दूँगा अगर अगर वहां क्या देख रहा है तुछ शर्थ मंजूर है अगर यहीं तुम्हें चाहता था अपे पागलपन की हाद हो गया सुबा महांडर कर दिया अब इसे चैलेंज कर दिया तेरे चक्र में मेरा क यह प्लानिंग है अभी मेरा सेफ रहना मेरा प्यार सक्से सुना मैं यहीं चाहता हूं उस कुलकर्णी को कैसे सबक सिखाना है यह मैं अच्छे से जानता हूं यह फिर से कुलकर्णी का डाम ले रहा है ओ गॉड्ड वाट इस टॉर्चर आप यहीं है क्या अख यह सब क्या है यह मैंजमा देवि यह पंचम अब चामुंदी देवि हैं मेंटल दर्गा पर भी जाने चाहिए था ना वह तो इधर है अंकल है देखा भगवान में कितना विश्वास है इसका इसको विश्वास नहीं दर कहते है दादी इसको घर समझा या तांतरिक अड़ा निकाले और निकाल दो बेटा तांतरिक लग रहे हो तुम सब कह रहें ना निकाल दो निकाल दो तो वो आ जाएगा ओना जाएगा शनी तू क्या कम है शनी भी तेरा कुछ नहीं बिगाड सकता है निकाल मुझसे बचने की कोशिश कर रहा था आ गया ना लाइन पर ये रूम देखा इसको तुम नहीं बेटा तुम जा के दिखाओ ये तुमारा रूम आहा आत्माओं की पसंदीदा जगे रामसे का सेट लग रहा है तुम ज़रा चुप रहो इसे कोई रूम केता है ये तो डंपिंग याड है इतना अच्छा तो है यहाँ पर कुछ तो स्मेल आ रही है इस बेट पर सोने से तुम्हें अपने बच्पन की याद आएगी कोई इंसान यह रह सकता है क्या तुम्हें इमेजिनेशन करने की बहुत आदत है ना तो एक काम करो इस सोफा को बेट समझो इस खिड़की को एसी समझो और स्टैप वार्टर को विसलेरी वार्टर समझो त म meth grace कोई आत्मा एसा सोचने के बदले मेरी बहन तुम्हारे साथ है आसा सोचो तब सब अच्छा लगेة मुझे दे तुमने पीलिया ऐसा सोचो मेरे साथ यह भी कोई जिन्दगी उसे मार कर तुम हीरो बन सकते थे और इस साइज कर दो नी मारते हो मैं भी देखता हूँ कि अब अब बेका पूरी लोनो नहीं चाहिए पड़ा दूख्या है अधर में रही पूग रहा हुना चक्तर में हुमाय बड़ा बूत से पाला पड़ा इंसानों से टकरा गया ये भूतों का राजा मैं तो उसके बस में हूँ मैं तो उसके बस में हूँ वो मेरे बस में नहीं मैं जाता हूँ जहां जहां वो आता है वहीं हाँ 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 हर जगा वो दिखता है माइंड मेरा खिसका है कैसे सुनाओं किसे बताओं दासता मेरी हाँ आप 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 क्या हुआ उजड़ी हुई रियासत के लुटे हुए सुलता मेरी इज़चारी है पता नहीं चल रहे अरे मेरे तो प्रांड चले गए मैं किसे बताने जाओं अरे तुम तो वाम अप मैच में ही इतना थक गए हो अभी तो खेल शुरू भी नहीं हुआ देखो यह सब मुझसे नहीं होने वाला दोलों मिलकर कोई समझोता कर लेता है पहले मेरा प्यार सक्से सुने दो उसके बाद तुम्हारे बारे में सोचेंगे यह तुम जो कर रहे हो ना यह मैं 30 साल पहले कर चुका हूं तोपी मत पहना सच बोलो तो मान नहीं रहे हो परेशान करना है मतलब करना है अरे क्या करूं मैं देखो मैं अपने प्यार की कसम खाकर कहता हूं समझ गए न ऐसा है तो मैं डिस्टब नहीं करूंगा तुम्हें अपने प्यार को हासिल करने के लिए हेल्प करूंगा अब मैं तुम्हें बि क्यों बे बाप जी दिवारों पे क्या लिख रहा तू कितने दिनों में बाहर जाएगा उसका हिसाब किताब लिख रहा तू तेरा पर्मानेंट घर यही है तूने जितने भी काले कारणावे किया है ना उनकी फाइल तयार है और चार दिन के अंदर उनको कोट में सपिट करने पालों तू जिंदगी भर यहीं सड़ेगा भाई आप उसे जानते नहीं वो जो बोलता है वही करता है उसके घर में फाइल है यह मैं जानता हूं लेकिन उसे चुराने के लिए उसके आदमी को मैंने क्लिद आए यह वो में जानता है अच्छा कहां गई वह फाइल की चुर वो इस फाइल को धूट धूट कर परेशान हो जाएगा और अपने बाल नोचने लगेगा तब तुम उसके सामने जाना और बोलना अंकल यही फाइल है क्या बाहर पड़ी थी इंपॉर्टेंट समझकर इसे मैंने अपने पास रख लिया था यह लीजिए ऐसा कहते ही उस का पॉजिटिव में बनल जाएंगे सर आपकी बॉड़ी जल गई है लेकिन फिर भी आपका ब्रेन इतना शार्फ है चापलूसी बहुत हुई फाइल को समालो सेफली रख दिया सेफ है यह आडिया बहुत अच्छा है सर अब बता यह आगे क्या करना है किस से बात कर रहे हो अब ब्लूटूथ किशोर है अच्छा मुझे रखता हूँ अब बाई-बाई-बाई तुमसे बात करनी है तुम क्या करें तुम्हें भी समझ में आरहा है क्या पापा को इंफ्रस्ट नहीं करोगे तो चलेंगा लेकिन पागलो वाली हरकते बद करो कोई भी उसका दामाद अच्छा है या बुरा ये टेस्ट करते हैं पर पागल वाले टेस्ट के शुरुआ तो तुमसे ही हुई है ये ऐसे कंटीनु रहा दो नहीं होगा बिल्कुल नहीं होगा कॉंप्रमाइस तो कर लिया है ना कॉंप्रमाइस किसके साथ वही तुम्हारी प्रमोट करने के लिए हमने एक सेल्फी कॉंटेस्स रखा है आप लोगों में सेल्फी होड़ी उन्हें इनामें 10 लाख रुपए की कार मिल सकती है अनु रड़ी गाई है अम भी रड़ी है कुल करने ए यह कहा है अभी अभी उस तरफ गया है सर अब अभी उस तरफ गया है सब खाखा के सांड हो रहे हो तुमने से एक भी उसे पकड नहीं पाया उसका फोन नमर मिल गया है भाई हेलो मैं बोल रहा हूं पाप जी मेरे आदमी को मार कर अपनी माशुका के साथ पुरे शहर में खूम रहा है तू उससे पंगा लेके कैसे ची पार का तू तू कहीं भी छुपचा मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं तेरी मौत कैसे होगी यह मैं तरह करूंगा कि वो बाप जी को मेरा नंबर मिल चुका है और वो मुझे बता रहा थे कि वो मुझे कैसे मारेगा अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो सिर्फ एक ही रास्ता क्या है सर वो इससे पहले कि वो तुम्हें मारे तुम उसे जाकर मारे अरे तुम भी ना तुम्हारे दिल में कोई दया नहीं है क्या मैं तुम्हें चीक-चीक कर कह रहा हूं कि वो मुझे मारेगा और तुम कह रहे हो मैं उसे मार दूँ अरे इसके लावा और कोई दूसरा रास्ता ही नहीं फाइल नहीं मिल रही मतला मैंने तो सम्हाल के रखी जी पता नहीं कहां चली गए बड़ी ऐसानी से बोल दिया फाइल नहीं मिल रही है अंकल वो फाइल मेरे पास है एक्चुली बाहर गिर गई थी उसमें कुछ आफ़ियो यह सोच कर यह अपने पास रख ली था यू थाइक कि वेरी मिट जाओ जल्नी लेकर मैं इसनतों फाइल है नहीं गया है नहीं बैंस में यह पांट वाइल कहा है फाइल नहीं मिल रही अंकल वाइल नहीं पिल फाइल की वैलू मालू है क्या वो फाइल इंपोर्टेंट है तुमको कैसे पता वो सर जल्दी बोल आपको इंप्रेस करने के लिए कुलकरणी नहीं आएडी दिया थो मुझे कुलकरणी वही सर जिसने मुझे आके दी है यह आत्मा अभी भी आत्मा दिखाई दे रही है अब तो मानोगी ना कि यह मेंटल है तेरे पागलपन से वह नीच कुत्ता कमी ना हस्ते हस्ते जेल से बाहर आ जाएगा एक हपता यह घर में ना तो यह हाल है पूरी लाइफ मैं पागल नहीं हूं नेत्रा मुझे सच में आत्मा दिखाई देती है अरे मैं कह रहा हो ना कि वह आत्मा में देख सकता हूं यह बिल्कुल सच कह रहा है इसका भरोसा कीजिए एक अच्छी से डॉक्टर को दिखा दूँआ तेरे जैसा पागल में साथ होगा तो बद्दा गौतम सारी यार ऐसा तो मैंने सोचा ही निए बस बहुत हो क्या मेरे प्यार और उसके घर वालों के सामने तुमने मुझे पागल बनाया वह गुंडा कलिया परसों मुझे मार देगा आखे मिलने के बाद मैंने क्या-क्या सोचा था लेकिन एक भी एक भी काम होने दिया यह कैसी बाते कर रहे हो तुम 25 साल में अंधा ही था आगे भी ऐसे ही जी लूँगा तुम्हारी आखे मुझे नहीं चाहिए कि कल ही निकाल दूँगा यह गौतम अब बताइए सर मेरी आखे निकालना सही है या नहीं अरे यार तुम्हारी बात काफी अटपटी है मेरे तो घले नहीं उतर रही है तो यह सोचो वो लोगे बात कैसे मानेंगे देखो यह फैसला जल्दबाजी में नहीं ले सकते तुम कल मिलो फिर सोचते हैं सोचना नहीं है सर काम पूरा होना चाहिए सुनो तुम रहते कहा हूं एम बेबी कॉंपलिक्स चलो मैं ड्रॉप करता हूं नहीं सर मैं चला जाओंगा चलता हूं सर कैसे हो डॉक्टर बड़े दिनों बाद मेरा याद आई गौतम के बारे में बात करनी है अरे वो पागल है उसके बारे में क्या बात करनी है ज़रूरी बात है अचानक एक आदमी पागलों की तरह बिहेव करता है उसके पीछे कोई बड़ी वज़े हो सकती है वैसे ही गौतम के केस में क्या वज़े है यह पता चल गया है आत्मा सच में गौतम को आत्मा दिखती हैं आत्मा कैसे दिखेगे टू बता मुझे तो डॉलीब करता है इन बातों पर क्योंटी अभी आद्वी सायन्स के पास काफी सावाशत नहीं है अदूर्प असनलमें गौतम के बारे में तुम कितना जानते हो है अगर आत्मा सच नहीं है तो ये बता उस कुलकरणी के बारे में कैसे पता चलता आत्मा दिखती है ऐसा कहकर लोगों के सामने पागल बनने की क्या जरूरत है बिल्कुल सही कह रहे हो यही उसे समझ नहीं पाया और उसे पागल कहकर टॉचर करता रहा वो तुम्हारी बेटी क तो ना देखें यही थी ने कंडिशन जो आखें उससे ना देख पाए उन आखों का क्या फाइदा इससे लिए वो मेरे पास आया था अपनी आखें निकल वाने एक और बात अभी तेक उसने जितनी भी गल्तिया की है वो अपनी मर्जी से नहीं की है उसी आत्मा ने उससे करवाई है वो अपन कंड़ थार है यहलो गौतम एक गुड़ निवस है क्या है सर तेरा सबस्र मेरा दोस्त है मेंनु से बात की है अब तुम्हें आखे निकल भाने की कोई जरुवत नहीं है थेंगिव सो मच तुम्हें तुम्हें तुम्हरा प्यार मिल जाएगा थेंगिव यू दॉन्ट बारी आइल टेक केर रंजीत कुलकरनी व्यापारी यह क्या है रोको रोको एक्सक्यूज मी आप बोलिए यह जनलिस्ट है ना ऐसा लगता है कि यह जनलिस्ट है अरे बाहिए बिजनस्मैन बिजनस्मैन मैं एक जनलिस्ट था उसके सारे काले कारणामों का परदाफाश करना जाता था अच्छा तो वो सब लोग कौन है वो उनके फैमिली मेंबर से सार मैं पैचलर मरा था पिछले मैंने फोरें से आने के बाद उनकी हाट अटक से मोथ हो गए हाट अटक तो फिर एक्सिडेंट ओके थैंक यू कुछ तो गडबड चल रोही है तुम रहते का हो एंबीबी कॉंप्लिक्स ड्राइवर एंबीबी कॉंप्लिक्स चलो कि तेरी इतनी हिम्मत कि तुने काशी भाई को मार डाला नीचे उतारो इसे कि आई कुल करनी मिल गया यह देखिए कौन है वे तू और तुने मुझसे क्यों पंगा लिया मेरा आप से कोई लेने देना नहीं है सर मैं तो सीथा साथ रिडियो जोकी हूँ आप से पंगा लेने की मेरी कोई आउका नहीं है वह तो मुझसे सब आत्मा करवा रही है बहुत देर से ऐसी ही बक्वास कर रहा है कि यह तकी आसान इसा नहीं बढ़ सर मुझे कुछ नहीं पताए प्लीज समय मुझे कुछ मी नहीं पताए मुझे छोड़ मैंने कुछ नहीं किया अगा वा अग्यिद आट हे! हुए हुए है HEY HEY खच तच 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 खच तच तच मैं आगा झांगा झांगा झांगा? धगन् कुर्णें करत कई दुञिया... खोचम आगा! यह भो! किण हम चंटार है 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 लुट चा छोड़ दे उसको अगर पोटा किर कौन है तू पोलिस वाला है गुंडा है दुश्मन दुश्मन हो मैं तेरा दुश्मन हो और उसकाशी को मैंने ही मारा है तुझे नहीं छोड़ूंगा तोई आत्मावा नहीं पत मारने हैं तो टो टेल से बाहर मैं ही निकालूंगा तेरी वाइल मैंने ही जलाई है तेरी चान भी मैं ही लूगा यह सब मेरा प्लान है लेकिन तु यह सब क्यों कर रहा है जान जाएगा मरने से पहले सब को जान जाएगा इसका मतलब आत्मा नहीं है मुझे बेवकूफ बनाया है आजा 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 तो यह मेरा बेस्ट तुम इसे जानते हो ना आखे निकल वाने तुम इनके पास गहते वह सब जानता है बस हम दोनों ही बेवकूफ हैं हाई संकर आपने हमें बहुत सब्सक्राइब हुश रहो आपका हैसान कैसे चुकाना है यह में जानता सा उसकी कोई जरूरत नहीं है ऐसे क्यों बोल रहा है कुछ नहीं आव वहां मत बेढ़ो क्यों वहां कुल करनी जी बेठे हुए है वहां तो कोई नहीं है नहीं सर यहां बेचे यह प्लेट किसके लिए कुल करनी भाई साब के लिए मेरी सारी बातों को तुम लोग इतना सीरियस ले लोगे सोचा नहीं था यह क्या बात कर रहे हैं सर वो तो आपके चाइल्डूट फ्रेंड है आपके बात कैसे टाल सकते हैं इसलिए मेरा इस्तमाल है यह सब आपकी वज़े से हुआ सर आपके सपोर्ट के बिना मैं कुछ नही वो क्या कर रहा है मुझे सब पता है बेटा कुलकर्णी जी को दही चाहिए क्या पूछो ना उन्से आपके डाल के साथ साथ गी भी मांग रहे हैं ही डालो ना बेटी एय तुम तुम्हें क्या चाहिए वो मांगो ठीक है सर खाना खाओ बेटा मेरा थोड़ा पेट खराब ह इसने पूरी फैमिली को पागल बना दिया है बेटा मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ जरा बाहर आओगे प्लीज चलिए ना सर क्या बात है सर आपने बुलाया कुलकरणी यह कुछ परसनली बात करना चाहते हैं आप जाहिए ना है जान ले लूंगा इना ज्रामा बंद कर कोई आत्मावात्मा नहीं है तुम मुझे बेवकूफ बना रहा है आखिर तो है कॉंट यह सब तो क्यूं कर रहा है इस कैंप में सिर्फ टीन लोग सेलेक्ट हुए है और उनके नाम है राजू किरन दिव्या ये मेरे फ्रेंड्स अब देखने लग जाएंगे ये ये कैसी बात कर रहे हो तुम लोग हां तुम्हें आखे नहीं मिल सकती तो हमें भी आखे नहीं चाहिए नहीं चाहिए तुम स तुम लोग हो ना मेरी देख्भाल करने के लिए तुम लोगों को जाना ही होगा तुम्हें मेरी कसम मुझे अब एक अक जाना है मेरे फ्रेंड्स का कोई लेटर आया है क्या नहीं अब एक एटा और लोगों को लेटर का मैं इंतशार करना था लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ है तुम्हारे फ्रेंड्स के लेटर्स आया इसे उसके बाद कई सानों तक उन लोगों के लेटरण नहीं आए लेकिन मैं उन लोगों का इंतिसार करता रहा है कि फादर कोई लिटर आया क्या मेरे लिए नहीं आया बेटा लगता है वो लोग तुम्हें भूल गये हैं अब तुम्हीं उन लोगों को भूल जाओ मैं यहार होंगा तो अन्य भूल नहीं पाऊंगा मुझे भी कहीं दूर भेज दीजिए फादर आखे मिलने के बाद में प्यार करने वाली नेत्रा को नहीं देखना चाहता था बलकि मुझे जो मेरे फ्रेंट्स चोड़कर गए थे उन्हें देखना चाहता था उन्हें कहा है यह लेटर साब नहीं लिख है ना बताइए फादर अरे बेटा मेरी बात मैं नहीं सुनूंगा क्या किया अपने मेरे दोस्तों के साथ मैं उन्हें अभी के भी देखना चाहता हूं हालो फादर हम आ रहे हैं फादर और सबसे पहले हम गातम को दिखना चाहते हैं हम आ रहे हैं उसे बताना मद सर्प्राइज है तो फिर तुम लोग जल्दी आ जाओ अजर झांग झाही! को जप प्सक काल ल बत में अजब से एषब है अंके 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 हुआ है भीए है कि नहीं हिवा है अहे है जहीं है कि अप्शे विजम अप्छात कि अप्छा एंस बार एंस हो एंस बार है कि अबूल क्या हुआ बेटी क्या कोई गोलिया चला रहा है फादर बेटी अभी तुम लोग कहा हूं क्या पर कोई मंदीर है फादर अंकल हम शार्टादे भी ब्लैंड स्कोल में रहते हैं अंकल हम अभी अब आखे मिली हैं और हम अपने फ्रेंड गॉथम को देखने जा रहें हैं अंकल आखें आते ही पहले दो लोगों का मडर होते हुछ देखा तुम लोगों ने तो यह बाप जी तो तुम्हें बहुत अच्छी तरह सी याद रहेगा हम किसी को नहीं बताएंगे अंकर आखों की यही तो प्रावलम है ऐसा बैसा सब देखना पड़ता है और जो भी देखा इधर उदर उसे बताना पड़ता है सही कहाना कशी हमें मत पारें हमें छोड़ द अचासंताना अगम हाद फाद है राजो और किरन को उन लोगों ने मार दिया तुम कहां है दिव्या, दिव्या, किरण, ए किरण, राजु, राजु, बेटी दिव्या, कहा हो? यही तु आई थी, उदर या के देख रहे है, यहा नहीं है भाई, चलो, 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 दिव्या, दिव्या, पाद है, पाद है। मेटी दिव्या, वो मर गई है, यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर क्या हुआ है, तुझे समझ आ गया होगा, अगर तो पलिस में कंपलेन करेगा, तो यह बाप ची तिरे ब्लाइंड स्कूल को बॉम से उड़ा देगा, इतना तुग आद रहना है। इनकी मौत के बारे में जानकर तुम्हें बहुत दुख होता, इसलिए मैं चाहता था कि तुम्हेंने भूल जा, और तब मैंने लेटा लिखना बंद कर दिया। पतम। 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 मुझे आखे नहीं मिली तो बोलो भी नहीं देखना चाहते थे। आखे मिलते ही मुझे ही देखना चाहते थे। और अगर मुझे ऐसे फ्रेंड्स के लिए कुछ करना है, तो उस बाप जी को मुझे मारना ही होगा। तब से मैंने मौत से तरना छोड़ दिया और जिंदगी से आशा भी छोड़ दी। सिर्व एकी मकसद है सर। उसे जिन्दा नहीं छोड़ना है। उसे मैं मार डालूगा। लेकिन मेरा बैट लग वो अरेस्ट हो गया। अंकल उसे लाइफ लॉंग जेल में रखने की कोशिश करने यह मैं समझ किया। वो अंदर रहतों मैं उसे नहीं मार पाऊंगा। उसे बाहर लाना है तो उस फाइल को गयब करना है। और अगर उस घर में जाना है तो अंदर जाने का यही रास्ता है। नेत्रा मैं जब अंदा था तो जिससे प्यार करता था यह वही लड़की है। मुझे लगा भगबान मेरा साथ दे रहा। लेकिन नेत्रा मुझे पापा से कब मिला रही हूं। नो मुझे बहुत डर लगता है। तब ही मैं सोच रहा था कि क्या करूं। और मुझे उस कुल करनी की याद आ करी जिसने मुझे आखे दे थी। मुझे आखे देकर आपने एक सच सामनी लाया है। और उस सच को न्याय दिल बना है। तो मुझे आपकी मदद लेनी पड़ीगी। आजुश्यृ 551 ये मुझे सॉर्णफ। मैं अुझे। मै बस ऐसा नाटक करने वाला हूँ। मैं मेरे साथ रहने वाले सब को पागल बनाने के लिए मैं खूदी पहले पागल बना हूँ। उस बाप जी के सामने भी मैंने गुल करनी का नाम लिप। नाम कुल करने, काम मेरा बदला मेरा, लेकिन मैंने सार इलजाम कुल करने पर डाल दी, आत्मा की वज़े से मुझे घर में एंट्री मिली, उस आत्मा की वज़े से मैं पाईल चुरा पाया सर, और उसी आत्मा की वज़े से मैं काशी को मार पाया हूँ, अहाँ पर तुम मेरे तो पर यह कौन है जब्टर आशिश शंकर इन्हें बहुत मानते हैं तब ही आपके बारे में पता चला वह आत्मा मेरे साथ है ये बात उन लोगों को मन माने के लिए पहले ये बात आपको मन मनें क्या दिमाग है तुम्हारा पर तुम्हें लगता है कि इस प्लान से तुम बाप जी को मार पाओगे एक अतम और वेसे से वो कल रिहा होने वाला है कुल करनी की आत्मा तुमको छोड़कर जाए उसका सिर्फ एक ही रास्ता है वो जाना चाहोगे क्या है सर्वों खत्म कर दो उ मैं कैसे मार सकता हूं सर तुम्हीं मारोगे वो शरीफ इंसान नहीं है उंडाए वो खत्म कर दे उसको सर डाप्टर मैं नहीं मार पाओंगो सब को पादन कर दिया सर सर कारी वकील आरोपी बाप जी के खिलाफ बुक्ता सुबूत पेश नहीं कर पाया लिए इसी लो उन्हें बाइजब लिहा किया जा रहा है ओपन हेलो जेल में रहकर बहुत इंटेंटमेंट मिस किया मैंने साही टाइम पर मिली है तेरी माशुका है है इसी टेंशन को लेकर आजा मुकेश मिल में आजा तुम्हारे लिए एक बैड नियूज है मैं उस कुलकर्णी को मारने वाला हूँ नहीं मार पाओगे वो पहले ही मर चुका है मर गया है तुमने ही दूं से मारा है मैंने कब मारा उसको मारा है चालिने और पापजी के कहने पर यानि तुम नाम तो मेच हो रहा है लेकिन Sion में मेच नहीं हो रहा है लेकिन åbund रूख टकले है यह क्या बोली हो अगर काशी ने कुलकर्णी को मारा तो फिर कुलकर्णी काशी को कैसे मारेगा? इनसान की मौत होती है, आत्मा की नहीं, यह सब आत्मा कर रही है, आत्मा? आत्मा? आत्मा. भई, मेरी बीवी ने फिश करी बनाई है, मैं घर पे जाऊंँ. ये सच ये सब आत्माई कर रही है आत्मा नहीं सर ब्रहम है ये कौन है बे उस कुल करनी का सिम का डिसी के नम पर है बाई क्यों बे तू कुल करनी का दोस्त है नहीं सर गौतम का दोस्त हूं तो फिर कुल करनी कौन है वो गौतम का दोस्त है मतलत तुम सब दोस्त हो न वो क्या यह आप है यह काशी है सर और यह गौतम है सर तो कुलकर्णी कुलकर्णी है नहीं सर वो मुझे सब के बारे हैं बता रहा लेकिन कुलकर्णी के बारे में क्यों नहीं बता रहा है उसने मेरे आत्मियों को क्यों मारा यह बता नहीं तो मैं तुझे मार ढालूंगा उसने मतलब क काशी को बारने वजा कुलकर्णी है लेकिन आप गौतम को ढूट रहे हैं सर अभे ये क्या बख रहा है तू आपको समझ नहीं आया चलिए फिर से क्लियर करता हूँ जो काशी पर गया हूँ आप जिन्दा नहीं होगा कुलकर्णी को बढ़ना चाहते हूँ पैदे मर चुका है और आप एक बास तुन लीजे मुझे बारकर फैदा ही नहीं है ये बास समझे बिना आप मुझे उठा कर ल अचा माल लेता हूँ कि कुलकर्णी एक आत्मा है या फिर एक ब्रह्म है फिर भी वो कुलकर्णी बार-बार हमें क्यों दिखाई देता है बताओ तुम्हें दिखाई देरा दिखा तो है चल दिखा हां आख खोल के देखो ये गौतम है वे टकले उसकी जब से आखिया ही त हम शार्दाते भी प्लैंड स्कूल में रहते हैं अंकल अंधरा साल पहले मैंने उसके दोस्तों को मारा था और इसलिए मुझको मारने करे उसमें इतना बड़ा प्लैन बनाया गौतम इसे कुछ नहीं पता वो बेगुना है बेर उसे क्यों मारता है बेर अगर मैंने उन्हें जानी नहीं दिया तुम लोगों का लग करके बहुत बड़ी गलती की मैंने अभी मैं तुझे बेंके पास भेज देता हूं वो लोग भी तू भी हैपी तेरी दोस्त दिव्या कैसे मारतों से पता है यह देख ऐसे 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 उसकी गर्डन को पकड़ कर ऐसे मरोड दिया था जैसे मुर्गी की गर्डन को मरोडते हैं कुए जेसे मगर्मसकी तक पान इतुमी देख कैसे आरे यह अन्हेरे में क्या चल रहा है टकले जैसे मगरमस्कीत अकत पानी में होती है, वैसे इसकी अंधेरे में है. मेरे बच्चे का ट्यूशन से छुटने कर टाइम हो गया है, मैं जाओं क्या फोन निकार, और एक एक करके अपने सबाद्मियों को फोन कर, ठीक है भाई मिह इतना टाइम क्यों लगाया, और यह तो गया, यह मजे क्यों फोन कर रहा है, यो घै, कहांबे तू, घै, मेरे दोस्तों ने भी ऐसी भीक मांगेती ना तुझसे क्याता है कि मैं अंधेरे में ही पैदा हुए थे एंधेर ही इसती हेंना ने गुद्ध कर दाता है है दुझसे नीच को मिन एक पहले सी पता होता तो हम कभी आखे नहीं लगवाते हैं उसी अंधेरे में रह जाते हैं उनको आखे मिलने के बाद वो मुझे देखना चाहते थे कि वो लोग मुझे कितना चाहते थे वो तूने देखा है तो उने भी मैं कितना चाहता हूं यह भी देख ले ही कि अब चुन्स मुझे मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा गुलकरनी मैं नहीं मार पाऊंगा तुकिसे बात कर रहा हुदर नहीं सर प्लीज सर मैं नहीं मार पाऊंगा तुर पासु गुलकरनी जो पोर रहा हो कर दें नहीं सर बाकी मैं सबालों यह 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 आखिर तुमने मुझे खोनी बनाई दिया और खुश हो ना सर मुझे आरेश कर लीजे प्लीज सर तुम चुप करो तुम्हारी कोई गलती नहीं वो कुलकरनी की आत्मा का है मुझे पताओ मुझसे भी बड़ा बख्रा है यह कि अधिक काम होगया ना जाओ भी यहांसे जाओ मेरे दामाद को परशान मत दरो जाओ यहांसे जाते हो कि नहीं जाओने तो शूट कर दूगा तर देखेंगे ना कुलकरनी जा रहे है देखेंगे ना उने किता दुख रहा है कर दोस्तों मैंने बहुत देखेंगे पर तुम्हारे जैसा नहीं मेरी क्रियट की हुए आत्मा मुझे ही दिख रही है यह तो वहम है यह सब मेरा वहम है ओ गई तेरी कॉमेडी दो यह घुमा के मतलब तुम आत्मा हूँ मैं तुमने मुझे क्रेडिट कार्ड की तरह इस्तेमाल किया है दोखा दिया है तुमने मुझे इसलिए मैं समाधी से उठकर बदला लेने आया हूँ तुस्से मैंने क्या किया है तुमने मेरी आखें तो ले ही ले मेरे नाम पर मडर भी कर दिया और पुलिस को ब्योकूफ बनाते रहे नहीं छोडूँगा मैंने अपने दिमाग का इस्तिमाल किया आपका नहीं किया मैं तो पहली बार आत्मा को देख रहा हूँ सर अच्छा मतलब मेरे हेल्प के बिना तुमने बाप जी को माराया ये सोच रहे हो क्या जरा रील को पीछे घुमाओ अगर उस वक्त मैंने तुम्हें बचाया ना होता तो तुम इस सुहाग सेज पर नहीं बलकि समाधी में लेटे होते अच्छा ऐसा क्या थैंक यू सर उसकी जरूरत नहीं है तुम ही रख लो आपका हैसान इस जन्म में नहीं चुका पाऊंगो ये कह रहा हूं सर बिलकुल सकते हो और इसी जन्म में चुका सकते हो वो किसे सब लोग यही सोचते हैं कि मैं हाट अटेक से मराओ पर मेरा प्री प्लैंड मर्डर हुआ है मर्डर येस बिजनस डील में धोखा देकर मुझे मार दिया गया वह कोई और नहीं दुबई का एक बड़ा डॉन है जाफर खान तुम उसका मटर करोगा ॐं किया गाहां फिर से मटर है है माथ जटका लगा है तूमें नौटी απिती है जढका तो लगा है और इतना तगड़ा जटका है कि सुहागराथ के बारे में साल भर नहीं सोचेगा jurist झाल झाल